नमस्कार दोस्तो, Ready to Guide चैनल की इस वीडियो में मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो दोस्तो आज बहुत ही मैथपोन प्रस्टन लेकर आए हैं जिसमें हैं दोस्तो एक तो invalid registration निवेशको को policy में invalid registration क्यों आता है दोस्तो और दूसरा जो कमेंट्स हम देखने वाले हैं वो है कि 15,000 से कम होने के बाब जूद भी certificate incorrect display हो रहा है ऐसा क्यों है तो दोनों ही कमेंट्स को लेने वाले हैं दोस्तो जो भी निवेशक हैं जो इन दोनों ही समस्याओं से जूज रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही सांदार है तो सबसे पहले मैं invalid registration के बारे में आपको बतायता हूं दोस्तो जब तक आप अपनी PSL की policy को online नहीं करते हैं तब तक आपकी जो policy है वो invalid रहती है यानि कि वो valid नहीं है जब आप cbpsldrefund.co.in website पर जाते हैं बहाँ जाने के बाद जब आप अपनी policy को check करते हैं तो आपको ये वाला message दोस्तों सो होता है जिसमें निखाया है invalid registration अब ये क्यों होता है जब आप अपनी policy को registered करतेंगे policy registered कैसे करते हैं देखें जब सबसे पहले 15-16 में PSL की policy online किये जा रही थी उस समय सबसे पहले आपको अपना mobile number से registration करना था उसके बाद आप अपने PSL की जितनी भी policy थी सब को आप bond, receipt, bank ये सारी चीज़ें आपको देनी होती है website पर तो जब तक आप online नहीं करेंगे तब तक invalid registration number 100 होगा ये ही बताएगा कि invalid registration है online नहीं हो पाई या आपने खुद से नहीं की कुछ ऐसे निवेशक भी है जो जिनके document PSL के office में जमा है उसके बाब जूद वो policy का number जो है CBPSRefend.co.in की website पर जागर चेक करते हैं तो ऐसी condition में उनको invalid registration का जो matter है दोस्तो ये so होगा तो सबसे पहले आपको अपनी policy online करनी है online कब करनी है ये भी मैं आपको बता दूँगा और अभी मैं आपको बता हूँ तो अभी online प्रकरणा start नहीं है बंद है जब start होगी तब मैं आपको बता दूँगा दोस्तो next comment है कि sir आप reply नहीं करते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तो reply मैं सभी का करने की कोशिस करता हूँ तो यहाँ पर है sir reply नहीं करते हैं मेरे 3 customer का 15,000 से कम है पर certificate incorrect display हो रहा है तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि जो incorrect displays हो रहा है यह ज़्यादा बड़ा matter नहीं है इसका मतलब है कि आपने policy को online किया था online करते समय हो सकता है server down होने के वज़े से आप जब अपनी PCL की bond को या policy को जब उस समय upload कर रहे होंगे document वो proper तरीके से upload नहीं हो पाए होंगे और server down होन के वज़े से वो बीच में रुख गया होगा तो इस वज़े से आपका जो certificate है वो incorrect so हो रहा है इस समय से बचने के लिए जब PCL के तरफ से edit का option दिया जाएगा उस समय आप अपने bond की फिर से दूसरी copy black and white copy अब जब upload करेंगे तो यह समस्य आपकी खताम हो जाएगी और आपको 15,000 रुपे मिल जाएगे तो इसमें tension करने वाली कोई भी आप सकता नहीं है दोनों ही condition वाले invalid registration और जिनके certificate incorrect display हो रहे हैं उनको message है कि जब save के तरफ से आपको edit करने का option दे दिया जाएगा तो तब तक आपको इंतिजार करना है दोस्तों यह छोटी सी वीडियो है दोनों ही topic हमने cover कर लिए है next comment है कि sir मेरा SMS आ गया था मैंने policy भी भी भेज दिये 15 जुन को अभी तक पैसा नहीं आया निश्चिंत रहिए पैसा कभी भी आपको आ सकता है तो दोस्तों आसा करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को like and channel को subscribe जरूर करें धन्यवाद